आज 27 January 2022 बाप दादा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे तुम्हारे सुख के दिन अब आ रहे हैं। कौन बोल रहा है? स्वयं परम पिता परमात्मा कि तुम्हारे सुख के दिन अब आ रहे हैं। क्या करना पड़ेगा? लोक लाज। लोक लाज क्या है? क्या कहेंगे लोग? सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या दुनिया की, क्या कहेंगे लोग? सबसे बड़ा रोग, क्या कहेंगे लोग? उनकी परवाह नहीं करने की जरूरत। और कलयुगी कुल की मर्यादाएं छोड़, कलयुगी कुल की मर्यादाएं छोड़। कलयुगी कुल में क्या है? विकारों में जाओ, घर वालों की बातें मानो, शादी करो, विकारों में जाओ और दुखी हो, अशांत हो, लड़ाई झगड़े, यही कलयुग कुल की है। चुप रहो, चुप रहो। अब मैंने कहा दुनिया किसी कलयुगी कुल की मर्यादाएं छोड़ क्या करेंगे? अब तुम कमाई करो, योग से, ज्ञान से, सेवा से कमाई करो और बाप से पूरा वर्षा लो, और बाप से पूरा वर्षा। बस एक ही बात, बहुत हो गया, बहुत कलयुगी दुनिया लोगों के रिश्ते नातों की सुन ली, अब मेरे अपना बाप मिला है, मुझे उससे पूरा पूरा वर्षा, वसीयत, प्रॉपर्टी लेनी है, उसके लिए कमाई करनी है। ठीक है, उसके लिए कलयुगी रीति रिवाज, रस्म, मर्यादाएं छोड़ देनी है। क्यों? कि अब हमारे सुख के दिन अब स्टार्ट हुए, तुम्हारा समय अब शुरू होता है सुख का। प्रश्न है, अंतमति सो गति, अंतमति सो गति किस पुरुषार्थ से होगी? जैसे अंत में मति होगी वैसी आगे गति होगी, उसके लिए क्या पुरुषार्थ है? उत्तर है, बाबा कहते बच्चे तुमने अब तक जो कुछ पढ़ा है उसे भूल। जो भक्ति मार्ग की किताबें पढ़ी है, जो शास्त्र पढ़े हैं, सब भूल। सिर्फ एक बात याद करो, एक बात याद करो, चुप रहो, चुप रहो। कोई बहस नहीं करनी किससे, कोई वाद विवाद नहीं करना, चुप रहो। चुप रह के क्या करना है? अंदर अंदर थॉट चलाने हैं? नहीं, अंदर क्या करना है? अपने को आत्मा समझ बाप की याद में रहने का पुरुषार्थ करो। कोई कुछ भी कहता है उसकी बातों को सुनते हुए भी ना सुनो, उसको देखते हुए भी ना देखो। देख रही अपने बाप को है जो अब मुझे मिला है। देखना कैसे है? अपने को आत्मा समझ कर, क्योंकि वो आत्मा का बाप है ना। बाप बच्चों को कोई तकलीफ नहीं देते, लेकिन दर्बदर होने से बचाते हैं। किससे बचाते हैं? दर्बदर। It's a Kashmiri word. दर्बदर हो गया। दर्बदर मीन्स दर दर जो धक्के खा रहे थे आज तक, उस धक्के खाने से बचाते हैं। दर दर कहाँ धक्के खाए? भक्ति मार्ग में और दुनिया भी कलयुगी रस्म रिवाज में भी तो ना। अब क्या दर दर क्या धक्के खाए, कहाँ बचाया? गरीब बच्चे जो शादी आदि के लिए कर्जा लेते हैं, बाबा उससे भी छुड़ा देते हैं। बच्चे क्यों शादी करनी है, क्यों बर्बादी करनी है, क्यों दर दर के घरों में जाके धक्के खाने हैं? इंडिपेंडेंट जियो। यानी बाप कुल मिलाकर के अंत मति सो गति कैसी होगी? बाबा कहते हैं बच्चे तुम पवित्र बनो तो अंतमति सो गति हो जाएगी। वह पवित्रता के इतने जबरदस्त संस्कार बनाओ, स्वभाव बनाओ, पवित्रता ही दिखे तो पवित्र दुनिया के मालिक बन जाएंगे। उसके लिए गीत चला, धीरज धर मनवा धीरज धर। भगवान कह रहे हैं बच्चे थोड़ी पेशेंस रखो, अब तुम्हारे सुख के दिन आ रहे हैं, अब पेशेंस रखना, भगवान पढ़ा रहे हैं। om shanti.
ये गीत है भक्ति मार्ग का, और भक्ति मार्ग वाले इनका अर्थ समझते ही नहीं है। सिर्फ बच्चे ही जानते हैं, जो बाबा के बच्चे बने हैं वही जानते हैं कि कहाँ पेशेंस रखनी है। कलयुग की दुनिया में तो पेशेंस है ही नहीं। कहते भी हैं, भगवान से मांगते हैं God give me patience but hurry up, ठीक है ना, अपोजिट डायरेक्शन में। तो अब बरोबर बच्चे क्या जानते हैं कि अब बरोबर हमारे सुख के दिन आ रहे हैं, जिसके लिए हम पुरुषार्थ कर रहे हैं। पुरुषार्थ से किस्मत बनती है। जो एफर्ट्स अब बाबा करवा रहे हैं, इससे किस्मत बनती है, प्रारब्ध बनती है, रिवार्ड मिलता है। अब इक्वेशन क्या है? जितना उतना। अब जितना पुरुषार्थ करेंगे उतना सुख मिलना ही है। यानी श्रीमत पर झोली भरते हैं। पुरुषार्थ किस पे करना है? बाबा के श्रीमत पर, मुरली के बेस पर। तो श्रीमत पर झोली भरते हैं। अब भक्ति मार्ग को कहा जाता है ब्रह्मा की रात। अब उन्हों को ये पता ही नहीं कि पतित पावन बाप कब आएंगे। बस रटते रहेंगे, हे पतित पावन सीताराम, पतित पावन सीताराम, ये पुकारते रहेंगे। ये रट लगाई हुई है भक्ति मार्ग में। अब वो कब आएंगे? तुम इतनी देर से पुकार रहे हो, वो कब आएंगे? तो अब तुम बच्चे जानते हो कि कलयुग के अंत और सतयुग के आदि को, शुरुआत को क्या कहा जाता है? कोई संगम युग कहा जाता है। तो अब तुम उन्हों को कुंभकर्ण की नींद से जगाते हो। जिनने उन्होंने अभी तक ज्ञान नहीं लिया है वो सब कुंभकर्ण हैं, कुंभकर्ण की नींद में सोए हुए हैं। अब मनुष्य याद करते हैं एक पतित पावन ज्ञान सागर बाप को। उस सागर को तो याद नहीं करते, पानी के सागर को तो याद नहीं करते जिससे ये पानी की नदियां निकलती हैं। वहां तो नदियों का संगम है, है ना। त्रिवेणी में जाते हैं, तीन नदियों का संगम दिखाते हैं। सागर और नदियों का नहीं है।
अरे खूबी है तो सागर और नदियों के मेले में जब उनका मिलन होता है, खूबी तो उसकी है, क्योंकि सागर तो जरूर चाहिए ना। अब सत्युग की स्थापना करने वाला ही सच्चा बाप, गॉड इज ट्रुथ, सच्चा बाप, सच्ची कहानी कौन सी? नर से नारायण बनने की सुनाते हैं। याद भी उनको ही करते हैं कि हे पतित पावन आओ। पानी को तो नहीं पुकारते, न, गंगा गंगा को तो नहीं पुकारते, गंगा तो ऑलरेडी चल रही है, तो आओ किसको बोला? तो जब परमात्मा आए तभी तो कहा जाए आत्माओं और परमात्मा का मेला, मिलन, संगम का, ये संगम है। तो ये है सच्चा सच्चा मेला। तुम लिख सकते हो ये आत्मा और परमात्मा का एक ही पुरुषोत्तम संगम युग पर मेला लगता है। संगम युग तो हर युग के बाद आएगा, तो ये कलयुग और सतयुग के जो बीच में जो है यह है पुरुषोत्तम, उत्तम से उत्तम पुरुष यानी आत्मा बनने का मिलन, जिससे पुरुष ही नहीं, आत्मा ही नहीं, पतित सृष्टि बदल पावन सृष्टि जरूर बनती है। तो वो है पावन दुनिया। सतयुग देवता क्या है? पावन दुनिया। और द्वापर कलयुग क्या है? पतित दुनिया। और ये है सच्चा मेला, जबकि पतित पावन, पतितों को पावन बनाने वाला बाप आकर पतित आत्माओं को पावन बनाए साथ ले जाते हैं। यानी परमात्मा और आत्माओं का मेला लगता है। किसे लगता है? पतित दुनिया को पावन दुनिया बनाने के लिए। तो इसका कार्टून भी बनाना चाहिए, कैसे पतित दुनिया है एक तरफ, कैसे पावन दुनिया है, कैसे परम पिता परमात्मा आते हैं। तो बाबा कहते कार्टून बनाओ। तो बाबा ये सब एडवांस में समझाते हैं। अब त्रिवेणी पर अक्सर करके शिवरात्रि पर ही जाते हैं, तो ये सब समझाने का भी नशा चढ़ना चाहिए। त्रिवेणी कहाँ रखती है? उसमें क्या होता है? कौन सी तीन नदियां हैं?
गंगा जमुना और सरस्वती। कहते गंगा जमुना तो प्रत्यक्ष है, सरस्वती गुप्त है। अब नदी भी गुप्त हो सकती है, बकिया दिया एक ने, सबने मान लिया। तो बाबा ने कहा ये सब है, ये तो ये सब है, ये सब समझाने का भी नशा चढ़ना चाहिए। तो जो अच्छा समझाने वाला होगा वो युक्ति से समझाएगा ना, टैक्टफुली समझाएगा ना, नहीं तो अच्छे से समझा हुआ नहीं होगा तो बित बित करता रहेगा, ऐसी हर छोटी छोटी बातों पर बहस करता रहेगा। अब कुंभ का मेला, कुंभ का मेला सच्चा और झूठा सिद्ध करना चाहिए कि ये है संगम, ये संगम युग है, ये संगम, जबकि पतित दुनिया पावन दुनिया बनती है। तो सच्चा सच्चा मेला ये है। ये संगम युग क्या है? पूरा कुंभ है, ये असली कुंभ है। उन्होंने तो बारह वर्ष का, छः वर्ष का कुंभ बना दिया, पर असली कुंभ तो ये सौ साल का है संगम युग। ये कुंभ चल रहा है, है ना। इसमें कुंभ में दिखाते ना, कुंभ में ना घड़ा, घड़ा भर रहे हैं, तो वो कुंभकर्ण जो दूसरे कुंभकर्ण दिखाते हैं, वो कुंभकर्ण की अज्ञान नींद में सोए हुए हैं। दुनिया सारी जो ज्ञान में नहीं है वो सब कुंभकर्ण की अज्ञान नींद में सोए हुए हैं। कैसे? परमात्मा जिसने पतित से पावन बनाना है, पावन सृष्टि बनानी है, उसके लिए कह देते हैं सर्वव्यापी है। अरे वो तो पतित पावन है, उनको तो आना ही है पावन बनाने। अब तुम जानते हो ये एक ही, ये एक ही पुरुषोत्तम संगम युग है जिसमें चढ़ती कला होती है। सतयुग के बाद फिर गिरती कला, सतयुग के बाद फिर नीचे गिरना ही है। अब जो समय बीता वो कहेंगे पूरा हुआ, पास्ट is past, है ना। पुराना होते होते बिल्कुल ही पुराना पुराने बन जाएंगे। सतयुग बीत गया, त्रेता बीत गया, पुराना हो गया, द्वापर बीत गया, कलयुग बीत गया, पुराना हो गया। तो तुम्हारी स्वास्तिका भी ऐसी बनाई हुई है। क्या बनाया है? सतो प्रधान, सतो रजो तमो, तमो प्रधान। तो तुम जानते हो हम अभी।
हम अभी इस संगम युग पर बाप से सदा सुख का वर्षा पाने का पुरुषार्थ करते हैं। क्या पुरुषार्थ हमारा इस संगम में? क्या पुरुषार्थ हमारा? क्या पुरुषार्थ कर रहे हैं? सदा सुख का वर्षा पाने का पुरुषार्थ करते हैं। बाबा पुरुषार्थ भी बहुत सहज कराते हैं, कोई तकलीफ नहीं। बाबा पुरुषार्थ के लिए कोई तकलीफ नहीं, और ही दरबदर होने से बचाते हैं, और ही दरबदर होने से बचाते हैं। अब देखो कहाँ दरबदर हो रहे हैं, दर दर लोगों के घर में धक्के खा रहे हैं, कहाँ? शादी आदि में कितना खर्चा होता है। गरीब को तो कर्जा लेकर भी शादी करानी पड़ती है, और बाबा इन कर्जे आदि से भी छुड़ाते हैं, कर्जे आदि से भी छुड़ाते हैं और नरक में गिरने से भी बचाते हैं। शादी करोगे तो घोर नरक पे पहुंच जाओगे, उससे भी बचाते हैं, तो खर्चे आदि से भी बचाते हैं। इसलिए, इसलिए यहाँ गरीब बहुत आते हैं। कितनी अच्छी अच्छी कन्याएं आती है, अच्छी अच्छी कन्याएं आती है, और अचानक अच्छी थी, हुआ क्या? अचानक काम विकार का तूफान आया, सगाई की और शादी कर ली। फिर शादी करने के बाद शादी करके फिर पछताती है कि ये बड़ी भूल हो गई। फिर टाइम तो लगता है ना, चार दिन की चांदनी तो होती है ना, अंधियारी रात तो फिर बाद में होती है, पछताना तो बाद में पड़ता है। चार दिन तो बड़ा अच्छा लगता है, वाह मेरे हस्बैंड कैसे हैं, बहुत अच्छे हैं, वो तो बहुत अच्छे हैं। टाइम तो लगता है ना। तो बाप कितनी बचाने की कोशिश करते हैं। अब साहूकार तो आ ना सके, वो ना खुद वर्षा पाते, ना रचना को सच्ची कमाई करने देते, ना बच्चों को बोलेंगे तुम ज्ञान में जाओ। गरीबों में भी बहुत गंदी रस्म रिवाज है। क्या है?
लोक लाज, क्या कहेंगे लोग, आपने पैसे बचाने के लिए लड़की की शादी नहीं की, सौ लोग दुनिया बातें करेंगी, है ना। फिर कुल परिवार की मर्यादाएं हैं जी, ये तो मर्यादाएं पीछे से चली आ रही है, शादी तो करनी ही होती है, इनकी मर्यादाएं हैं, ये मार डालती है, ये मार डालती है। को-, कोई बच्चे या बच्चियां अब ठीक नहीं पढ़ते हैं तो दोजख में चले जाते हैं, नरक में चले जाते हैं, रसातल में चले जाते हैं, और बाप दोजख से निकालने आए हैं। कोई नहीं भी निकलते हैं। बाबा तो एफर्ट्स करेगा ना कि मेरे बच्चे क्यों नरक में जा रहे हैं, क्यों शादी करके बर्बादी कर रहे हैं अपनी, निकालेंगे ना। अब जानवर तो नहीं जो नाक में रस्सी डाल के बचाए। समझ समझाते रहते हैं, बाबा तो समझाएगा ही, नाक में रस्सी तो नहीं डालेगा जानवर की तरह। समझाते रहते हैं। तो बाप बच्चों क्यों समझा रहे बाबा, क्यों बाबा इतना समझाते हैं? क्योंकि बाप बच्चों का रचयिता होने के कारण समझाते हैं। है तो अल्टीमेटली मेरे ही बच्चे ना, मैं नहीं समझाऊंगा तो कौन समझाएगा। तो बाप बच्चों का रचयिता, क्रिएटर होने के कारण समझाते हैं, बच्चे बच्चे तुम सच्ची सच्ची कमाई करो और बच्चों को भी कराओ, तो भी कितनी खिटपिट होती है। स्त्री ज्ञान में आए तो पति ना आए, पति ज्ञान में आए तो बच्चे ना आए, इसलिए खिटपिट होती है। अब बाबा समझाते तो बहुत अच्छी रीति है, क्योंकि मूल बात समझने की क्या है, मूल बात ज्ञान की क्या है, समझने क्या है, पवित्रता की। अब बच्चे लिखते हैं फिर बाबा क्रोध आ गया, तो समझाया जाता है तुम बच्चों पर क्रोध करते क्यों हो। अब शास्त्रों में कृष्ण के लिए दिखाते हैं, जशोदा उसकी माँ हाथ बांध उखरी से बांध देती थी, परंतु ये तो शास्त्रों में दिखाया है, परंतु ऐसी बात वहां पर है नहीं। वहां तो मर्यादा पुरुषोत्तम बड़े रमणीक बच्चे होते हैं, उसे एग्जाम्पल दिया जाता है, पर ऐसा नहीं, वहाँ तो बड़े मर्यादाओं में पुरुषोत्तम और रमणीक बच्चे होते हैं, ह्यूमर होता है, ह्यूमरस बच्चे होते हैं। यहाँ भी कोई कोई बच्चे बड़े अच्छे होते हैं। बात करने की बहुत फजीलत रहती है, मैनर्स रहती है, है ना। बात करने की मैनर्स होना चाहिए ना। कई बच्चे ऐसे हैं, ऐसे बड़ों से मजाक करते रहेंगे, फालतू बोलते रहेंगे, बित बित करते रहेंगे, वो मैनर्स नहीं है। उतना बोलो जितनी ज़रूरत है। ज़्यादा कोई आपको हंस रहा है, अब ज़्यादा मजाक करते रहो, वो मैनर्स नहीं है। तो अपने आप को चेक करना चाहिए। तो बात करने की भी बहुत फजीलत रहती है। अब यहाँ तो ढेर बच्चे हैं, बाबा के भी ढेर बच्चे हैं। कोई कोई तो श्रीमत पर चलते ही नहीं है, यानी कायदे पर चलते ही नहीं। यहाँ भी तो सिस्टम्स है ना, कस्टम्स है ना, चलते ही नहीं। कायदे भी तो बहुत है ना, बाबा के बनने के बाद कायदे भी तो बहुत है ना। कितने अलग अलग लॉज बनाए हैं हमने भी, है ना, संस्था में भी है ना। अब जैसे मिलिट्री में काम करने वाले पूछते हैं, वहाँ खाना पड़ता है, बाबा क्या करें? मिलिट्री में भोजन तो खाना पड़ेगा जो बनेगा, क्या करें? बाबा कहते हैं कोशिश करो, मजबूरी है ना, कोशिश करो शुद्ध चीज़ खाने की, नॉनवेज ना खाओ, लहसुन प्याज ना खाओ, कोशिश तो करो। अब बनता ही है, होता ही वहाँ पर यह है, तो क्या करें? फिर बाबा कहते लाचारी हालत में, अब तुम बॉर्डर पर गए हुए हो, फाइट है, बड़ी मजबूरी है, है ना, लाचार है, कुछ कर नहीं सकते हैं, लाचारी हालत में जो बना हुआ है दृष्टि देकर खाओ, और क्या करेंगे? हाँ, दृष्टि दो उसको, उसको दृष्टि से शुद्ध बनाने की कोशिश करो, है ना। और क्या करेंगे, और क्या इलाज है? बाबा ने इलाज बताया। अगर नॉनवेज वगैरह बना हुआ है, ऐसा ऐसा चीज़ बनी हुई है, फिर डबल रोटी तो मिल सकती है, पहले अरेंजमेंट कर लो अपना, बाहर से ब्रेड ले आओ, डबल रोटी तो मिल सकती है। डबल रोटी में क्या करो, शहद, मक्खन, आलू ले सकते हो, आलू बॉयल कर लो, पूरा फूड है वो भी। जिस चीज़ की आदत पड़ गई तो फिर चलता रहेगा। जब ब्रेड जैम का, जब ये शहद का जब टेस्ट आ जाएगा ना, मक्खन लगा करके, वही अच्छी लगेगी, है ना। टेस्ट तो डेवलप करो। जब रोटी खा सकते हैं, चावल खा सकते हैं, उसकी आदत पड़ी खाने की, तो कोई बात नहीं, ब्रेड भी जैम भी लगा लगे खा सकते हैं, मक्खन लगा के खा सकते हैं। पर हर बात में पूछना पड़े, हर एक के लिए नहीं है, जिनको लाचारी है, मजबूरी है, नहीं कर सकते। हर बात में पूछना पड़े, बाबा तो बहुत सहज कर देते हैं। कुल मिला के बात क्या है, कुल मिला के बात क्या है, सबसे अच्छा है पवित्र बनना। अब कोई कोई बच्चे ऐसे होते हैं जो घर को ही उड़ा देते हैं, यानी बाप की मलकियत को उड़ाए नाम बदनाम कर देते हैं। खुद तो कोई मेहनत की नहीं है, मेहनत क्या होती है, पैसे कैसे मेहनत से कमाए, सीखा तो है नहीं है, बाप की मलकियत को उड़ा देते हैं। पर तुम बच्चों की बुद्धि में अब है क्या है बुद्धि में अब, कि अब हमारे सुख के दिन आ रहे हैं, तो, तो क्यों ना हम पुरुषार्थ कर ऊंचे से ऊंचा पद पाए। अब जब मौका मिल गया है आपको, डेस्टिनी आपकी बन रही है, तो क्यों ना पुरुषार्थ करें, एफर्ट्स करके ऊंचे से ऊंचा पद पाए। पोस्ट एंड पोजीशन मर्तबा मिलेगा किसे? पुरुषार्थ से ही। अपने को चेक, ज्ञान से चेक करो और योग से चेंज करो, मिलेगा उससे ही। अब मम्मा बाबा तखत नशीन होते हैं, ज्ञान ज्ञानेश्वरी सो फिर बनेंगे राज राजेश्वरी। अभी ज्ञान है फिर राजा बनेंगे। तुमको भी ईश्वर ज्ञान देते हैं, तुमको भी ईश्वर ज्ञान देते हैं, तो तुम भी ये ज्ञान उठाए, फिर ज्ञान जीवन धारण कर लिया, फिर आप समान बनाएंगे, तभी तो राज राजेश्वरी बनेंगे। ज्ञान योग की धारणा करके उतनी इंपॉर्टेंट सेवा भी करनी है, जन जन को पैगाम भी पहुंचाना है। यानी माँ बाप को फॉलो करना चाहिए, जो मम्मा पापा ने करके दिखाया वो फॉलो करना है। अब इसमें पढ़ाई है ना ये तो, अब इसमें अंधश्रद्धा की तो कोई बात ही नहीं, ब्लाइंड फेथ तो है नहीं है। सन्यासियों के फॉलोवर्स बनते हैं, परंतु फॉलो तो करते ही नहीं, वो पवित्र रहते हैं, फॉलोअर्स पवित्र कहाँ रहते हैं, है ना। वो कपड़े भी बदलते हैं, कैसे पहनते हैं, और वो तो बदलते नहीं, ऐसे पहनते नहीं है। जिनको संन्यास धर्म में जाना है वो घर में ठहरेंगे ही नहीं, उनसे सन्यासी बनने का पुरुषार्थ जरूर होगा। तो ड्रामा अनुसार ही, ड्रामा अनुसार ही भक्ति मार्ग शुरू हुआ है।
है ना। ड्रामा में ऐसा नूंध है, तभी तो भक्ति मार्ग शुरू हुआ है। और सतो रजो तमो में तो सबको आना ही है, गिरावट तो आनी आनी है। और फिर भक्ति मार्ग से अच्छी अच्छी गिरावट गिरावट में आए, आराम से आए। सबसे पहले सबसे पहले पहला प्रिंस कौन? श्री कृष्ण। श्री कृष्ण को देखो, उनको भी चौरासी जन्म लेने हैं जरूर। तो अब अंतिम जन्म में होंगे तभी तो फिर शुरू में आएंगे। जो अंत में इस समय पहुंच गए यहाँ पर, वही तो शुरू में आएंगे। अब लक्ष्मी नारायण नंबर वन, सो फिर लास्ट में है। लक्ष्मी नारायण कौन है अभी लास्ट में? मम्मा बाबा। यही फिर नंबर वन में आएंगे, दोबारा से लक्ष्मी नारायण बनेंगे। उन्हों को जगत का नाथ किसने बनाया? कब वर्षा लिया, कब वर्षा मिला उनको? ये तुम बच्चे जानते हो कि इस संगम युग पर उनको ये वर्षा मिला है, उनको ही नहीं मिला। फिर सारी राजधानी स्थापन होनी है। इसका मतलब क्या हुआ कुल मिलाकर के? ब्राह्मणों ने चौरासी जन्म लिए हैं। कौन से ब्राह्मण? जो अभी पाठ बजा रहे हैं। ये है बड़ी समझने की बात। यहाँ पर आप आ गए हो, टेक श्योर शॉट, देवता तो हम पक्का बनेंगे ही, है ना। परंतु परंतु कोई क्या धारण करते हैं, कोई क्या धारण करते हैं, पर इसमें है पुरुषार्थ की बात। सारा खेल किस पर है? पुरुषार्थ पर। बाप प्रजापिता ब्रह्मा के मुख द्वारा सम्मुख कहते हैं कि मैं आया हूं, अब मुझे याद करो, तो योग से तुम्हारे विक्रम विनाश होंगे। आत्मा कहती है हाँ बाबा, मैं इन कानों से सुनता हूं, अब शरीर बिगर आप राजयोग कैसे सिखलाएंगे? शरीर तो चाहिए ना उनको भी। हम सुनते तो इन कानों से, शरीर से सुनते, कानों सुनते हैं, वो भी तो बोलेंगे कैसे? राजयोग कैसे सिखाएंगे शरीर बिगर? अब क्या प्रूफ है वो आते हैं? शिव जयंती भी है जरूर, यानी मैं आता हूं, परंतु मेरे आने का कब आया, किस समय आया, कोई को पता ही नहीं पड़ता।
कोई को पता ही नहीं पड़ता। तो बाप समझाते हैं, मैं कल्प कल्प, मैं कल्प कल्प ब्रह्मा के तन में ही आता हूं। ब्रह्मा के तन में क्यों आए? जिसने चौरासी जन्म लिए हैं, इसमें बदली हो ना सके। ये राज राजेश्वर था, फिर अब ज्ञान ज्ञानेश्वर बन, फिर राज राजेश्वर बनना है। ये बना बनाया ड्रामा है कि जो इस समय ज्ञान लेगा वो राजाओं का राजा बनेगा, ये बनेगा। <coughs> ये बना बनाया है। फिर गाया भी जाता है ब्रह्मा विष्णु शंकर, ब्रह्मा अलग, विष्णु अलग, शंकर। अब प्रजापिता, फादर ऑफ द ह्यूमैनिटी, तो ब्रह्मा को ही कहेंगे, विष्णु व शंकर को तो नहीं कहेंगे। ब्रह्मा द्वारा स्थापना हुई है। प्रजा माना मनुष्य, पूरे मनुष्यों का पिता, तो प्रजा माना मनुष्य। कहते हैं मनुष्य को ही देवता बनाता हूं। रचना कोई नई नहीं रचते भगवान, बच्चे आत्माओं को पैदा नहीं करते। आत्मा तो है ही, परमात्मा तो है ही, सृष्टि तो है ही, ड्रामा तो है ही, ये चार चीजें तो अनादि अविनाशी है। रचना कोई नई नहीं करते हैं। बाबा पूछते हैं, क्या पूछते हैं? बच्चे अभी स्वर्ग में चलेंगे? क्या ख्याल है, स्वर्ग में चलेंगे? बाबा पे वारी जाएंगे? वारी जाएंगे? मेरे पे कुर्बान जाएंगे? जो मैं कहता हूं वैसा करोगे? क्योंकि मैं आया हूं। क्या करना है बाबा पर? वारी क्या जाना है? क्या करना पड़ेगा? एक ही बात, क्या करना पड़ेगा? अब मैं आया हूं, अब मुझे ही याद करो, बस अब मुझे याद करो। उसके लिए जितना हो सके देहधारियों की याद कम करते जाओ। हाँ, तुम कर्म योगी हो, कर्म भी तो करना ना आपने, योगी भी हो, कर्म भी करना है आपने। दिन में भल सब कुछ करो, बिजनेस करो, नौकरी करो, परंतु साथ साथ, परंतु साथ साथ ऐसी याद में रहो, नौकरी बिजनेस करो पर ऐसी याद में रहो जो अंत में भी मेरी याद रहे। नहीं तो, नहीं तो जिनके साथ लगन होगी, प्यार होगा, वहीं जन्म लेना पड़ेगा। जहाँ पर अटैचमेंट होगी, बुद्धि अटैच होगी, वहीं जन्म लेना पड़ेगा। गृहस्थ व्यवहार में रहते, रहना अपने घर में ही है, बाप को याद करने में मेहनत लगती है। और बाप कहते हैं दिन में तो बिजी हो, रात को जागो, यानी सवेरे सवेरे 3 बजे उठ जाओ, 3:30 उठ जाओ, अमृत वेला उठो, तुम्हारी तबीयत खराब नहीं होगी। लोग डरते हैं जी तबीयत खराब हो जाएगी सवेरे सवेरे उठने से। बाबा कहते तुम्हारी तबीयत खराब नहीं होगी। क्यों नहीं खराब होगी सवेरे सवेरे उठने से? योग से तो और ही बल मिलेगा। योग बल है ना। सुदर्शन चक्रधारी बन, चक्कर फिराओ। क्या करो सवेरे उठ के? चक्कर फिराओ। फिर बाबा ने कितने प्यार से बोला, हे नींद को जीतने वाले लाडले बच्चे, जिसका रथ लिया है उनको कहते हैं, ब्रह्म बाबा कह रहे हैं, तुम जानते हो राज राजेश्वर भी यही बनते हैं, तभी तो नींद को जीतना है। दिन में तो सर्विस करनी है, बाकी कमाई रात को ही करनी है, है ना। रात तो अपनी है ना, दिन तो दुनिया के लिए जीना पड़ता है, हर एक की सेवा करनी पड़ती है, रात तो अपनी है, बाकी कमाई तो रात को ही करनी है। अब भगत लोग सुबह सवेरे अर्ली इन the morning उठते ही हैं। गुरु लोग क्या कहते हैं उनको? उठते वो भी हैं, उठते हम भी सवेरे, पर गुरु लोग उनको कहते हैं माला फेरो, माला फेरनी है, क्योंकि धंधे में तो फेर नहीं सकेंगे। कोई कोई अंदर पॉकेट में माला फेर, जेब में रख लेंगे माला, फिर करते रहेंगे राम राम एक, राम राम दो, राम राम तीन, है ना। तो सवेरे उठ माला नहीं फेरनी, क्या करना है? याद करना चाहिए।
उठ के एक ही काम याद करना चाहिए। कैसे याद, याद करने के लिए क्या करना पड़ेगा? विचार सागर मंथन करना चाहिए। विचार जो ज्ञान के सागर ने मुरली में दिए हैं उसका मंथन करो। बाबा ने आज मुझे क्या कहा करने के लिए, पहले मुरली पढ़ो फिर योग में बैठो, क्योंकि याद से ही विक्रम विनाश होंगे। ज्ञान से समझ आएगा, ज्ञान से विक्रम विनाश नहीं होंगे, याद से ही विक्रम विनाश होंगे। फिर बाबा ने कहा एवर हेल्दी बनना है, बनना है कि नहीं बनना? एवर हमेशा के लिए हेल्दी बनना है तो क्या करें? एवर हेल्दी बनना है तो एवर याद करना है, हमेशा याद करना है, तब अंतमति सो गति हो जाएगी, बहुत भारी पद मिल जाएगा। अब इसमें याद ही करना सिर्फ, पोस्ट पोजीशन मिल जाएगी। अब इसमें धक्के खाने की तो बात ही नहीं। क्या करना है फिर? चुप रहना है और पढ़ना है। चुप रहो, कोई कुछ बोलता है चुप, रिएक्ट नहीं करना किसी की बात। जो कहता है उसके कर्म, मेरे कर्म क्या है? चुप रहना और पढ़ना, ज्ञान योग धारणा सेवा, इसी में बिजी रहना। बाकी आज तक पिछला ज्ञान से पहले जो कुछ पढ़ा है उसे भूल जाना है। बच्चे अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है। एक ही काम, पहला स्टेप अपने को आत्मा समझ, सेकंड स्टेप बाप को याद करना है। आत्मा ही शरीर द्वारा काम कराती है, तो करण करावनहार कौन है? आत्मा है। परम पिता परमात्मा भी आकर इन द्वारा काम करते हैं, है ना। आत्मा भी करती और कराती है, परमात्मा भी आते हैं, ब्रह्मा द्वारा काम कराते हैं, हम आत्मा भी इस शरीर द्वारा कर्म कराती है, तो हम भी करण करावर, वो भी करण करावनहार। तो ये सब पॉइंट अच्छी रीति धारण करें तभी तो लायक बने।
तभी तो लायक बने। अब जो समझ कर फिर दूसरों को समझाते हैं, बाबा उन्हें ही लायक समझते हैं और स्वर्ग में ऊंच पाने, ऊंच पद पाने के वही लायक है। जो समझाते ही नहीं, जो किसी को समझाते ही नहीं, उनको न लायक समझेंगे, वो नलायक है। किस किस के ना लायक किस किस के हैं? ऊंच पद पाने के। ऊंच पद नहीं मिलेगा उनको। बाप तो कहते हैं लायक बनो राजा रानी बनने के लिए, उनको ही कहेंगे सपूत बच्चा। यह समझने की बात है, और कुछ करना नहीं है। सब बातों से बाबा छुड़ा देते हैं, सिर्फ सिर्फ एक बात याद करनी है। कौन सी बात? कौन सी बात याद करनी है? अंतकाल जो स्त्री सिमरे, अंतकाल में अगर आपको बीवी याद आ गई, अंतकाल में अगर आपको बीवी याद आ गई, स्त्री याद आ गई, तो वलवल वैश की योनि उतरे, वो हमेशा वैश्या ही बनेंगे, वैश्या की योनि मिलेगी उनको अगर लास्ट में बीवी याद आ गई। इसलिए एक बाबा याद आए तो स्वर्ग की बादशाही याद आए तो वही मिलेगा। इसलिए अभी से चिरकाल का अभ्यास चाहिए। अब जो सर्विस एबल बच्चे होंगे, जो सेवाधारी बच्चे होंगे, क्या करेंगे वो? वो बाबा की मुरली से झट कार्टून बनाएंगे। अंदर कार्टून बनाओ, अच्छा अच्छा ऐसे करना है, कनेक्ट होना हो परम धाम, फिर स्वर्ग में आना है, पूरा कार्टून बनाओ। मना विचार सागर मंथन करेंगे। बाबा ने जब मुरली में क्या बोला, उस विचारों को, ज्ञान के सागर जो विचार दिए हैं उसको मंथन करेंगे, करेंगे ना। तो बच्चों को सर्विस करनी है, पहले विचार सागर मंथन करो, उसके बाद सर्विस करनी है। बाप की आशीर्वाद किसको मिलेगी? सर्विस एबल बच्चों पर रहती है, मांगने की जरूरत नहीं है। आप सेवा करो, मेवा मिलेगा, आशीर्वाद मिलेगा ही मिलेगा। फिर आशीर्वाद भी नंबरवार होती है। ये बेहद का बाप सभी के प्रति कहते हैं फॉलो मदर फादर। मम्मा बाबा ने जो पुरुषार्थ किया है वैसा करो, नकल मारो, उनकी नकल करो। ये तो, ये तो शिव बाबा से नॉलेज लेते हैं, ब्रह्मा ऊंच पद पाते हैं तो तुम क्यों नहीं? जब वो पा सकते हैं तो तुम क्यों नहीं? अभी फॉलो करेंगे, अभी से फॉलो करेंगे तो कल्प कल्पांतर ऊंच पद पाएंगे, हर साइकिल में ऊंच पद पाएंगे। और अभी फेल हुए फॉलो करने में तो कल्प कल्पांतर फेल ही होंगे। अभी फेल तो हमेशा साइकिल में फेल होंगे। तो चेक करो मेरा पुरुषार्थ क्या कहता है, मैं फेल तो नहीं हो रहा, फॉलो कर रहा हूँ पूरा पूरा। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। तो अभी सुनेंगे धारणा के लिए मुख्य सार। बाप की आशीर्वाद लेनी है, क्या करना पड़ेगा? बाप की आशीर्वाद लेने के लिए सर्विस एबल बनना है, सर्विस के लायक बनना है। यानी बाप सब आप समान बनाने की सेवा करनी है। जहां तक आप में विशेषताएं हैं वो तो दूसरों में भरो, आप समान बनाने की सेवा करनी है। अभी ज्ञान ज्ञानेश्वरी बन, फिर राज राजेश्वरी बनना है। दूसरा, एक बाप की याद में रहने की मेहनत करनी है। मेहनत सिर्फ एक ही करनी है, क्या? एक बाबा की याद में रहें और किसी, किसी देहधारी से देह धारण कर लिया है उसमें लगाव नहीं रखना है। अटैच अगर किसी भी देहधारी से बुद्धि है तो रसातल में गिर जाएंगे।
उसके लिए क्या करना पड़ेगा? नींद को जीतने वाला बन, रात में कमाई जमा करनी है। रात में पूरा सोना नहीं, ऐसा नहीं है, वो निंद्रा भी जरूरी है। कि निंद्रा को भी योग कहते हैं, निंद्रा योग। वो निंद्रा योग चार घंटे का रात को हुआ होगा ना आराम से, फिर सवेरे योग लगेगा, सवेरे कनेक्शन जुड़ेगा। इसलिए रात को जल्दी सो जाओ, early to bed early to rise. जल्दी सो जाओ, दस बजे साढ़े दस हो जाओ और सवेरे तीन साढ़े तीन बजे उठो, साढ़े तीन बजे उठ जाओ बस। उस समय फिर मुरली पढ़ो, फिर कमाई करो, बैठ जाओ बाबा की याद में। वरदान करना क्या है फिर? वरदान अपने स्नेह के शीतल स्वरूप द्वारा विकराल ज्वाला रूप को भी परिवर्तन करने वाले स्नेही मूरत भव। कौन है आज हम? स्नेह की मूर्तियां, इमेज हो आप, स्नेह की मूर्ति। देखो आपके चेहरे से स्नेह झलकता है। तो कौन है आज हम? स्नेह की मूर्त, मूर्ति। कहना क्या है? जब विकराल ज्वाला रूप को भी परिवर्तन करना, विकराल में नेगेटिव, ज्वाला रूप में काम विकार की अग्नि बन गई है, लस्ट का इतना बुरा हाल है जिसमें भी उसको भी परिवर्तन करना आपने। कैसे करेंगे? जब अपने स्नेह के शीतल स्वरूप द्वारा अंदर बिल्कुल प्योरिटी अंदर आपके अंदर आई हो, कुछ भी सीन हो आपको कोई प्रभावित नहीं कर सकता, तब कहेंगे स्नेही मूर्त। ये तो मूर्ति है, कुछ भी नहीं कह रहे, बिल्कुल स्नेह में खड़े हैं। ऐसा चाहिए आपका स्नेह का शीतल स्वरूप। यह आपको देख के ही कोई कितनी भी आग लगी, आग लगी हुई हो वो भी शीतल हो जाए, ठीक है ना। तब कहेंगे स्नेही स्वरूप। उस समय विकारी है, है ना, उसकी दृष्टि खराब है, सब कुछ खराब है और आपको गुस्सा आ जाए, नहीं, इतनी आप पे पीस होनी चाहिए, प्योरिटी होनी चाहिए, है ना। उसको देख के आपको ये मूर्ति है, ये तो छेड़ भी ना सके, हाथ भी ना लगा सके, ठीक है। दोबारा बोलता हूँ, अपने स्नेह के शीतल स्वरूप द्वारा इतना जो बाबा से कमाया हुआ है, जो कमाई की है योग बल से, उसके द्वारा विकराल ज्वाला रूप को भी परिवर्तन करने वाले स्नेही मूरत भव।
बाबा ने कहा स्नेह के रिटर्न में बाप दादा वरदाता बाप बच्चों को यही वरदान देते हैं। बाबा वरदान दे रहे हैं क्या? कि सदा हर समय हर एक आत्मा से हर परिस्थिति में स्नेही मूर्त भव। बात कैसी भी है, क्या भी है, आप कौन हो? स्नेही मूर्त हो। कभी भी अपनी स्नेही मूर्त, स्नेह की सीरत, संस्कार, स्नेही व्यवहार, स्नेह के संबंध संपर्क को छोड़ना भूलना मत, अवॉइड नहीं करना किसी को भी, चाहे कोई व्यक्ति, चाहे प्रकृति, चाहे माया, कैसा भी विकराल रूप, ज्वाला रूप धारण कर सामने आए, लेकिन उसे सदा स्नेह की शीतलता द्वारा परिवर्तन करते रहना। माना स्नेह की दृष्टि, वृत्ति और कृति द्वारा स्नेही सृष्टि बनाना। ठीक है, घर वाले भी मानो पालना को बड़ा फोर्स करें, ये है वो है, बिल्कुल स्नेही बन करके उनको भी चेंज कर दो, उनकी मेंटेलिटी को भी चेंज करना आपने, ये आपका काम है। स्लोगन है, बहुत प्यारा स्लोगन है, कठिनाइयों को पार करने से ताकत आती है, इसलिए कठिनाइयों से, परेशानियों से घबराओ मत, वो आपको पावरफुल बना रही है। अगर कोई परेशानी नहीं आएगी तो कैसे फेस करोगे बाद में? ओम शांति। आप आज लवलीन स्थिति का अनुभव कैसे करेंगे? लवलीन स्थिति वाली, जो लव में लीन है, कुछ दिख ही नहीं रहा उसको, लवलीन स्थिति वाली समान आत्माएं सदा के योगी है। योग लगाने वाले नहीं, लेकिन है ही लव में लीन, अलग ही नहीं है, तो याद क्या करेंगे? स्वतः याद है ही, जहां साथ होता है तो याद स्वतः रहती है। तो समान आत्माओं की स्टेज साथ रहने की है, समाये हुए रहने की है। बाबा के लव में समाये रहो, लीन रहो, ये योगी आत्मा की निशानी है। ओम शांति।